Hello everyone and welcome back to the channel. तो आज की जो वीडियो है इसके अंदर हम बात करने वाले हैं Automatic Headlight Levelling system के बारे में। अब आप सोच रहे होंगे ऑटोमेटिक सिस्टम कब आया और उससे पहले manual सिस्टम हम किस तरीके से इस्तेमाल करते थे। तो manual सिस्टम जो है बेसिकली आपकी गाड़ी के अंदर लगा रहता है और इसको जो है कई लोग बहुत ज़्यादा अनदेखा करते हैं। अब आपने जो है अपनी गाड़ी के अंदर इस तरीके का नॉब लगा हुआ ज़रूर देखा होगा, लेकिन क्या आपने कभी सोचा कि ये नॉब किस लिए इस्तेमाल होता है और इसको घुमाने से आपकी गाड़ी के अंदर क्या चेंज आते हैं? तो जब भी आप इसको घुमाते हैं तो इसके अंदर जो है आपकी headlight जो है एडजस्ट होती है। जब भी आप इसके नंबर्स को बढ़ाते चले जाते हैं तो आपकी headlight देखेंगे, अगर आप लेवल रोड पे खड़े हैं तो headlight जो है आपकी तरफ श्रिंक होती चली जाएगी, मतलब गाड़ी की तरफ जो है headlight बढ़ जाती है। तो इससे काम क्या होता है? अब होता ये है कि जब भी अपनी गाड़ी को चला रहे होते हैं तो कभी-कभी क्या होता है कि आपके पीछे की तरफ जो है लोड ज़्यादा रहता है। मान लीजिए कि लगेज है, पैसेंजर्स बैठे हुए हैं पीछे की तरफ रियर सीट पे, तो आपकी गाड़ी जो है आगे से, जैसे ये आपका लेवल रोड है और यहाँ से जब भी आप इस पर लोड लगाएंगे तो आपकी गाड़ी जो है कुछ इस तरीके की उठ जाती है। अब उठ जाएगी तो इसके जो headlight सिस्टम्स होते हैं या headlight की जो बीम्स होती हैं वो जो है एयर की तरफ जो है स्ट्राइक करेंगे। अब एयर की तरफ अगर ये स्ट्राइक करेंगी तो सामने से अगर कोई गाड़ी आ रही है तो वहाँ पे आपको जो पैसेंजर है या फिर जो driver है उसको गाड़ी चलाने में दिक्कत होगी। दूसरा ये है कि आपको जो रोड पे लाइट चाहिए जिससे आपका अच्छी विजन रहे रोड के ऊपर, वो भी यहाँ पे कम हो जाती है। इसी चीज़ को कई लोग अनदेखा कर देते हैं, तो इसी सेफ्टी सिस्टम को जो है अब ऑटोमेटिकली कर दिया गया है और इसको पूरे का पूरा ECU control करता है। अब ECU किस तरीके से इस पूरे ऑटोमेटिक सिस्टम को कंट्रोल करता है वो मैं आपको बताता हूँ। अब आपको जो है अपनी स्क्रीन के ऊपर ये डायग्राम दिख रहा होगा। अब इस डायग्राम में आप देखेंगे तो बहुत एक गाड़ी बनी हुई है, गाड़ी के अंदर बहुत सारे सिस्टम्स बने हुए हैं। तो आप घबराइए मत, इस सिस्टम के बारे में आपको समझाता हूँ और आपको जो है ये सिस्टम अपनी गाड़ी के अंदर भी लगा हुआ दिखेगा अगर आपकी गाड़ी के अंदर ऑटोमेटिक सिस्टम है और ये नॉब आपकी गाड़ी के अंदर प्रेजेंट नहीं है। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि किसी भी सिस्टम को बनाने से पहले हमें जो है तीन चीज़ें चाहिए होती हैं ऑटोमेटिक करने के लिए। सबसे पहला सेंसर होता है, उसके बाद जो है उसका एक्चुएटर होना चाहिए और दूसरा जो है उसके एक बीच में इंटरमीडिएट सिस्टम होता है जो कंट्रोलर होता है, जो सेंसर और एक्चुएटर को कमांड देता है और कमांड लेता है। तो यहाँ पे जो है आप अगर देखेंगे सेंसर्स के बारे में तो सेंसर जो है आपका थर्ड नंबर है और सिक्स नंबर है। तो ये दोनों ही सेंसर जो है आपके axle senors होते हैं और गाड़ी के अंदर axle senor जो है आपकी व्हीकल के अंदर कितना इंक्लिनेशन है, हिल कंट्रोल सिस्टम, इन सब चीज़ों के लिए इस्तेमाल किया जाता है। तो अगर यहाँ पे बात करी जाए इस सिस्टम के अंदर किस तरीके से काम करता है और क्या axle senor होता है, उसके ऊपर अलग वीडियो है हमारी, उस वीडियो को ज़रूर देखें ताकि आपको समझ पाएँ कि axle senor basically क्या है और किस तरीके से काम करता है। तो यहाँ पे थर्ड और सिक्स पे जो है axle senor लगा हुआ है। सेकंड जो है आपका एक्चुएटर है जो बेसिकली एक सर्वो मोटर है जो डायरेक्टली आपके headlight से कनेक्टेड है। अगर दो headlight लगी हुई है तो दो, दो ही सर्वो मोटर्स होंगे, एक सर्वो मोटर से काम नहीं चलेगा। फोर्थ जो है आपका यहाँ पे अगेन एक स्विच है जो बेसिकली आपकी गाड़ी के अंदर होता है जिससे आप अपनी headlight को ऑन या ऑफ करते हैं। फिफ्थ नंबर जो है आप जैसा मैंने आपको बताया कि एक कंट्रोलर चाहिए होता है, उस कंट्रोलर के हिसाब से जो है आपका पूरा का पूरा सिस्टम एडजस्ट होता है। सेवन्थ नंबर जो है आपका जो एक स्पीड सेंसर है जो बेसिकली आपकी हर गाड़ी के अंदर एज ABS के अंदर, ESP के अंदर, इन सब सिस्टम के अंदर भी लगा रहता है। लेकिन यहाँ पे भी जो है हम सेवन्थ नंबर से कमांड और कंट्रोल लेते हैं या इनपुट लेते हैं।
एट्थ जो है यहाँ पे सबसे बड़ा मेजर फैक्टर है इस पूरे सिस्टम को काम कराने के लिए, वो है हमारा लोड। जब भी आपकी गाड़ी के अंदर लोड चेंज होता है उस हिसाब से जो है आपको headlight एडजस्ट करनी होती है, लेकिन कई लोग करते नहीं हैं, सामने वाले को भी अंधा करते हैं, नुकसान करते हैं और इस वजह से जो है ड्राइविंग कंडीशंस को बहुत अनकंफर्टेबल बना दिया जाता है रात के वक्त। तो इसी चीज़ को कंट्रोल करने के लिए ऑटोमोटिव मैन्युफैक्चरर्स ने जो है इसको पूरे का पूरा सिस्टम जो है ऑटोमेटिक कर दिया गया है। अब इसके अंदर जो है आपको दो चीज़ें दिखती हैं, एक स्टैटिक कंट्रोल होता है और एक डायनेमिक कंट्रोल होता है। अब स्टैटिक कंट्रोल तब होता है जब आपकी गाड़ी रुकी हुई है और जब भी आपकी गाड़ी एक कांस्टेंट स्पीड पे चल रही है तब आपका स्टैटिक सिस्टम काम आएगा, और डायनेमिक सिस्टम तब काम आता है जब आपकी गाड़ी के अंदर एक्सेलरेशन हो रहा होता है या फिर ब्रेकिंग हो रहा होता है। जब ये दोनों सिनेरियोज आएंगे तब डायनेमिक सिस्टम, या आपकी गाड़ी एक स्टेशनरी रोड पे चल रही है या फिर एक लेवल रोड पे कांस्टेंट स्पीड पे चल रही है तब आपका स्टैटिक सिस्टम, और कोई लोड है आपकी गाड़ी के पीछे उस वक्त पे भी जो है आपकी गाड़ी के अंदर स्टैटिक सिस्टम काम आता है। तो इन्हीं दो सिस्टम्स को यूज़ करते हुए जो है आपकी गाड़ी के अंदर जो है headlight का एडजस्टमेंट होता है। तो आशा करता हूँ आपको जो है समझ में आया होगा किस तरीके से जो है आपकी गाड़ी के अंदर ये ऑटोमेटिक लेवलिंग सिस्टम काम करता है। अगर आपकी गाड़ी के अंदर manual सिस्टम है तो प्लीज़ इसका इस्तेमाल करिए और सामने वाले के लिए और अपने लिए रात की जर्नी को सेफ बनाइए। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसको लाइक ज़रूर करिएगा, शेयर ज़रूर करिएगा अपने दोस्तों के साथ ताकि वो भी समझ सकें किस तरीके से लेवलिंग सिस्टम काम करता है। अगर आपको ये चैनल अच्छा लगा और ये वीडियोस अच्छी लगी, इन टॉपिक्स के ऊपर जो है हम और भी वीडियो ऐसे ही बनाते रहते हैं, तो इस चैनल को ज़रूर Subscribe करिएगा। इस वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए आपका धन्यवाद। मिलते हैं आपसे एक और नई वीडियो में।